नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं Mohammad juvair के ऊपर जो एस I T investigation कर रही थी उस एस I T को डिसमिस करना और उनके सभी केसेस को Delhi के एक अदालत में ट्रांसफ़र करना, Delhi की एक इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को पहली इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को ट्रांसफ़र करना। और जो आर्गूमेंट सुप्रीम कोर्ट में हुए दोनों पार्टी की तरफ से, UTTER Pradesh सरकार की तरफ से और Mohammad juvair के, उनके सब पर हम लोग आज डिस्कशन पूर्ण रूप से करेंगे। इसके साथ साथ हम लोग डिस्कशन करेंगे कि nupur sharma के केस में इसी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का केस है, उनके केस में और जुबैर के केस में क्या फ़र्क है और किसके भाग्य कितने अच्छे थे। उससे पहले मैं आपको एक बार बता दूं कि आप अगर HJS की तैयारी कर रहे हैं, HJS मतलब हायर JUDICIAL SERVICES की, जो डिस्ट्रिक्ट जज ए डी जे बनता है, या फिर आप जूनियर डिवीज़न के या जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की या जूनियर डिवीज़न में जो CIVIL JUDGE JUNIOR DIVISION की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप पब्लिक प्रोसिक्यूटर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो फिर आप नीचे जो ये लेक्चर है, इस लेक्चर के नीचे एक लिंक होगा, उस लिंक पर एंड्रॉयड फ़ोन से क्लिक करिएगा और अपना ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। उस ऐप में judicial services, higher judicial services, A P O, A P P और इस तरह के और इंडिविजुअल लेक्चर भी पड़े हुए हैं, उनको आप डाउनलोड कर लें। अगर आपको कुछ लगता है कि आपको कुछ बात करनी है या आपको अपनी बात कुछ कहनी है, आपको Subscribe करने में कोई समस्या आती है, या फिर आपको लगता है कि आ, अभी आपको पहले कुछ समाधान चाहिए, तो फिर आप हमको मेल कर सकते हैं या ऐप पर ही आप जो चैट बॉक्स रहता है उस चैट बॉक्स पर आप लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इन ये जो लेक्चर इसमें पड़े हुए हैं या लेक्चर जो हम रिकॉर्ड करके डालते हैं, वो लेक्चर्स अभी तक के सबसे अपडेटेड लेक्चर हैं और उनमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा, जैसे हम लोग डेली चर्चा करते हैं अपने स्टूडेंट्स के लिए इस तरह के लेक्चर्स की, जो आज का ये लेक्चर है आप सुनेंगे ये कानूनी है, तो इस तरह के लेक्चर्स जब हम आपको देते हैं तो उस पर कॉन्सेप्ट ज़्यादा बताने की कोशिश करते हैं। कॉन्सेप्ट में आप बैरक लगा लीजिए, कॉन्सेप्ट में आप कानून लगा लीजिए, और जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो आप किसी भी सर्विसेज के लिए, प्रैक्टिस के लिए या फिर आप कुछ और करने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। हाँ, एक और बात है, ई एम आई की फैसिलिटी और उसमें दे रखी है, तो जो लोग एक साथ पेमेंट नहीं कर सकते वो ई एम आई का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। आप अपने क्रेडिट कार्ड से ई एम आई करवा सकते हैं या फिर किसी थर्ड पार्टी से भी आप लोन करवा सकते हैं। आपकी सिविल वो लोग चेक करते हैं, आप अप्लाई कर लीजिए, उसके बाद आपकी सिविल चेक होगी, पैन कार्ड और आपका आधार कार्ड उस पर लगता है, वो प्रोसीजर वहाँ पर आपको मिल जाएगा, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, या फिर आ, जैसे बजाज बजाज फाइनेंस करता है तो ऐसी किसी कंपनी से आपको लोन मिल जाता है और आपकी ई एम आई बन जाती है, वो आप कर सकते हैं। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं।
है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में तीन जजों की बेंच ऑनरेबल जस्टिस चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में उसने कहा कि भाई आर्गूमेंट का थोड़ा सा हिस्सा हम लोग कवर करते हैं। हुआ क्या था, आल्ट न्यूज़ के मोहम्मद जुबैर अपने ट्वीटों के लिए प्रसिद्ध हैं। वो फैक्ट चेक के नाम से इस तरह के ट्वीट करते हैं कि देश में दंगा भड़क गया। ख़ासतौर से सीतापुर की जब बात करें, लखीमपुर की जब बात करें, तो ऐसे स्थानों पर भयंकर जो जो दंगे फैले उनके पीछे UTTER PRADESH पुलिस ने जो आरोप लगाया है उसमें उन्होंने इनको दोषी ठहराया है और ये कहा है कि मोहम्मद जुबैर के ट्वीट कुछ इस प्रकार के आए सीतापुर में कि उन्होंने एक साधु को, जिसका आश्रम वहाँ पर सीतापुर में है, उनके आश्रम में ये कहा कि ये साधु एक पार्टिकुलर कम्युनिटी की बहुत सारी महिलाओं के रेप का दोषी है और चूंकि बहुत सारी महिलाओं के रेप का दोषी बता दिया इसलिए इनके मामले में आ, ट्वीट किया गया, ट्वीट के रीट्वीट किए गए, कई एक ट्वीट किए गए और फिर बाद में एक शब्द ये भी कह दिया कि मुझे समझ नहीं आता है कि एक कम्युनिटी के इतने सारे रेप हो गए उसके बावजूद इनके ये कम्युनिटी आंदोलन क्यों नहीं कर रही है। माहौल सीतापुर में एक कम्युनल टेंशन हो गया, बहुत ज़्यादा समस्याएं खड़ी हो गई, पुलिस का प्रशासन देना पड़ा, मतलब पुलिस की प्रोटेक्शन देना पड़ा और पुलिस के प्रोटेक्शन देके सीतापुर के दंगे बचाए जा सके। ऐसे ही एक छोटी दस साल की बच्ची के लिए जिसके पॉक्सो एक्ट के तहत जो मुकदमा इनके खिलाफ फाइल किया गया है उसको भी नहीं छोड़ा। तो आ, UTTER PRADESH सरकार ने कहा कि चाहे हाथरस की घटना हो, लखीमपुर की घटना हो, सीतापुर की घटना हो या इस तरह के बहुत सारी जो घटनाएं हैं उसमें आल्ट न्यूज़ के को डायरेक्टर अपने को फाउंडर अपने आप को कहते हैं, ये ट्वीट कर कर के माहौल ख़राब करते हैं, इसलिए इनके खिलाफ बहुत सारे मुकदमे अलग अलग ज़िलों में फाइल हो गए। क्योंकि जहाँ की जैसी घटना थी वैसी वहाँ के केसेस फाइल हो गए, इसलिए इनको रिलीफ नहीं मिलनी चाहिए। हमारे यहाँ की घटना दूसरी है और जो दूसरी एफ I R इनके खिलाफ दर्ज की गई हैं Delhi वगैरह में वो दूसरी हैं। ये ये UTTER PRADESH सरकार का आर्गूमेंट था। UTTER PRADESH सरकार इस मामले में ये भी लगातार कह रही है कि आल्ट न्यूज़ के को फाउंडर ने यानी कि मोहम्मद जुबैर ने ये बात भी स्वीकार की है कि वो एक ट्वीट के बारह से चौदह लाख रुपए लेता था। शुरू में वो ढाई लाख रुपए लेता था, फिर उसने रेट बढ़ा दिए और ऐसे करके उसने दो करोड़ रुपए से ऊपर का कमाया है। विदेशी फंडिंग भी इसके पास होती थी। इसलिए चूँकि कई एक मुकदमे UTTER PRADESH में फाइल हो गए थे फेसबुक और ट्विटर पर इस तरह के काम करने के, इसलिए UTTER PRADESH सरकार ने इसको अच्छी रिलीफ देते हुए एक S I T, combined S I T नियुक्त कर दी थी। आप समझते ही हैं कि बहुत सारी एफ I R दर्ज हो गई, कई ज़िलों में अगर एफ I R दर्ज हो गई तो फिर उसका तरीका ये है कि या तो उनको एक ज़िले में क्लब कर दिया जाए या फिर एक एस I T इनके ऊपर बैठा दी जाए, स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम, और स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम इस पर इन्वेस्टिगेशन करके और दूध का दूध पानी का पानी करे और सब जगह से कोऑर्डिनेट करें। तो UTTER PRADESH सरकार ने इसको रिलीफ देते हुए, क्योंकि अलग अलग थानों में अलग अलग तरह के अलग अलग जगह पर जाएं, उपस्थित हों, मुकदमे चलें, UTTER PRADESH सरकार ने उन पर एक एस I T बना दी। अब ये दिल्ली में भी केस अलग फाइल था। दिल्ली के जो केस इनके खिलाफ कुछ मामलों में फाइल थे इसी प्रकार के इन्हीं धाराओं में, तो उनमें बेल मिल गई। UTTER PRADESH के मामलों में भी पहले कोर्ट ने इंतरिम बेल दी और इंतरिम बेल के बाद फिर अभी रेगुलर बेल की बात आ गई। बात यहाँ पर ये थी कि ये कह रहे हैं कि उत्तर UTTER PRADESH में जो छः एफ I R हमारे दर्ज खिलाफ दर्ज की गई हैं, उन छः एफ I आरों को ख़त्म कर दिया जाए, उन छः एफ I आरों को क्वैश कर दिया जाए। ऑनरेबल जस्टिस चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में जब केस गया तो उन्होंने कहा कि चूंकि एफ I R एक ऑलरेडी दिल्ली में फाइल है और दिल्ली में एफ सी आर ए का भी मुकदमा फाइल यानी कि फॉरेन फंडिंग का भी केस ले रखा है, इसलिए इस मामले में दिल्ली में चूंकि केस आगे बढ़ चुका है और दिल्ली में बेल भी हो चुकी है, इसलिए ये बाकी की छः एफ I आरें दिल्ली की एफ I R के साथ क्लब की जाती हैं जिसमें उनको ऑलरेडी रेगुलर बेल मिल चुकी है। और साथ में ये कह दिया कि जब दिल्ली में एफ I R transfer हो ही गई ही हैं तो UTTER PRADESH में एस I T का कोई मतलब नहीं रह जाता, वो रिलेक्टेंट हो जाती है। हालांकि मेरा मानना यह है कि अगर UTTER PRADESH की एस I T उस पर इन्वेस्टिगेशन करती रहेगी, केवल अरेस्टिंग पावर ख़त्म कर दी जाती मोहम्मद जुबैर की, बहुत ज़्यादा होता तो ये कहा जाता है कि UTTER PRADESH की एस I T Mohammad Zubair को अरेस्ट नहीं कर सकती, लेकिन चूंकि UTTER PRADESH में केस फाइल है इसलिए दिल्ली की जो एफ I R दर्ज है और दिल्ली के जिस कोर्ट में मामला चल रहा है उसमें UTTER PRADESH का केस भी चूंकि क्लब किया जाता है, इसलिए UTTER PRADESH अपना केस अपनी एस I T investigation के आधार पर वहाँ सबमिट कर सकता है। और इसमें कोई बुराई नहीं थी, क्योंकि UTTER PRADESH में जो एस I T बैठी हुई है वो बहुत सारे डॉक्यूमेंट इकट्ठे कर चुकी होगी, बहुत सारे आ, बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी कर चुकी होगी, बहुत इन्वेस्टिगेशन में आगे बढ़ चुकी होगी। इसलिए अगर UTTER PRADESH की एस I T को अरेस्टिंग पावर छोड़कर बाकी सब इन्वेस्टिगेशन चालू रखते तो ये तो अच्छी बात है, प्रोसिक्यूशन को मदद मिलती, और प्रोसिक्यूशन को मदद अगर मिलती तो क्या समस्या थी। बिल्कुल वैसे ही जैसे हम लोकायुक्त के पास मामला ले जाते हैं, लोकल पुलिस में भी मामला दर्ज होता है और लोकायुक्त के पास अलग मामला चलता है, लोकल पुलिस के पास करप्शन के मामले अलग चलते हैं। लोकायुक्त अगर उस पर एफ आर लगा देता है, हमारे इन्वेस्टिगेशन का एक सिंपल नियम देश में चलता है, किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को अगर कोई मैटर मिल गया है या कोई इन्वेस्टिगेशन का पार्ट मिल गया है या कुछ चीज़ें उसको मिल गई हैं, तो उस इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के मटेरियल को रिलेक्टेंट नहीं कहा जा सकता, उसके मटेरियल को कंसिडर किया जाएगा। यहाँ तक कि हमारे यहाँ कानून है, कानून व्यवस्था है कि अगर इन्वेस्टिगेशन हो चुका है, कोर्ट कॉग्निजेंस ले चुका है, तो भी फर्दर इन्वेस्टिगेशन करके पुलिस, कोई भी पुलिस किसी दूसरे मामले में इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, अगर उसके पास <clears throat> मामला पहुंच जाता है और उसको कुछ और फैक्ट मिल जाते हैं, कुछ और एविडेंसेस मिल जाते हैं, तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन की चार्जशीट लगा सकती है। देश भर में कहीं भी मिलता है और किसी भी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को अगर मिलता है तो जहां पर ट्रायल चल रहा होता है वहां पर उसको लाया जा सकता है। इसके लिए किसी को भी ये नहीं कहा जा सकता हमारे देश में कि आप इन्वेस्टिगेशन मत करिए, आपको इन्वेस्टिगेशन करने का अधिकार नहीं, चूँकि एक एक एजेंसी इन्वेस्टिगेशन चल रही है इसलिए दूसरी एजेंसी इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकती। हाँ, कॉग्निजेंस लेने की प्रक्रिया में कहा जा सकता है कि एक बार कॉग्निजेंस हो गया या एक जगह पर ट्रायल चल रहा है तो जो भी एजेंसी ने जो भी पाया है वो सीधा लाकर एविडेंसेस वहाँ सबमिट कर दे और वो उसका पार्ट बन जाएगा। तो मुझे लगता है कि एस I T को ख़त्म करना यहाँ पर और ये कहना कि एस I T reluctant हो जाती है और अब केवल दिल्ली पुलिस ही इस पर इन्वेस्टिगेशन करेगी, इसमें कुछ कुछ मुझे लगता है आर्गूमेंट की कमी या तो रह गई होगी या फिर अंडरस्टैंडिंग में कुछ समस्या आई होगी जिसकी वजह से UTTER Pradesh की एस I T को ही रिलेक्टेंट कर दिया गया। लेकिन ये तो एक न्याय की स्वाभाविक प्रक्रिया है कि एक ही मामले में अगर एक से ज़्यादा एफ I R दर्ज हैं, देश के अलग अलग कोनों में दर्ज हैं, तो पहली एफ I R जहां दर्ज की जाती है जो कि कोई कोर्ट उस पर कॉग्निजेंस ले चुका है, तो मोस्टली बाकी एफ I आरों को जीरो एफ I R बनाकर वहां पर सबमिट कर दिया जाता है और अब उसके पास उसी कोर्ट में ट्रायल चलता है। लेकिन वो जो एफ I R transfer कर दी गई हैं, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि उसमें एविडेंस नहीं लाया जा सकते, उसका ये बिल्कुल मतलब नहीं कि बाकी जो एजेंसियां हैं उनका एविडेंसेस कलेक्ट नहीं किया जा सकता और सब कुछ नहीं हो सकता। लेकिन UTTER Pradesh सरकार का कहना ये था कि भाई ये डिफरेंट मैटर्स हैं और जब ये पा लिया गया है कि ये ट्वीट लेने के पैसे, ट्वीट करने के पैसे लेता है और ये दो करोड़ रुपए से ऊपर ले चुका है और मोहम्मद जुबैर ने ये स्वयं स्वीकार किया है और सीतापुर की घटना एक डिफरेंट घटना है, हाथरस की घटना एक डिफरेंट घटना है, लखीमपुर की घटना एक डिफरेंट घटना है, तो चूंकि घटना स्थल UTTER Pradesh में है और ट्वीट भले ही वो वर्ल्ड वाइड चलता हो लेकिन UTTER Pradesh में है, इसलिए हमारे वाले जो मामले हैं वो हमें इन्वेस्टिगेशन करने की अनुमति दी जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने ऑनरेबल जस्टिस चंद्रचूड़, जो कि अगले चीफ जस्टिस भी हैं, उन्होंने उनको सब एक जगह क्लब करके एस I T को ख़त्म कर दिया। हालांकि लोगों में लीगल फैटर्निटीज़ ने भी इस पर बहुत सारे प्रश्न उठाने शुरू कर दिए हैं, दबे स्वर में उठाने शुरू कर दिए हों। लीगल फैटर्निटी का कहना ये है, मेरी कई लोगों से बात हुई, व्यक्तिगत बात हुई, तो उनका कहना ये है कि एस I T को रिलेक्टेंट नहीं कह, कहना चाहिए था, बस एस I T की अरेस्टिंग पावर को ख़त्म कर देते और ये कहते कि अरेस्टिंग पावर उनके पास नहीं है, आपके पास अगर कोई एविडेंसेस होते हैं तो जो प्राइमरी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है दिल्ली पुलिस, आप उसके पास सबमिट कर सकते हैं और आप पार्टी बन सकते हैं केस की।
मामला सॉल्व हो जाता है। लेकिन इसी प्रकार का जो मामला नूपुर शर्मा का था, उसमें जब वैकेशनल कोर्ट में नूपुर शर्मा गई थी तो वैकेशनल कोर्ट ने उनको बहुत लताड़ लगाई थी और कहा था कि तुम्हारी वजह से सब देश भर में गड़बड़ चल रहा है। वो मांगने तो गई ये थी कि पहले एफ I R चूंकि Delhi में दर्ज हुई है इसलिए बाकी एफ I आरों को Delhi में ट्रांसफ़र कर दिया जाए और किसी एक कोर्ट में उसको अटैच कर दिया जाए। मैं उस कोर्ट में हाजिर होने को तैयार हूँ, मैं उस कोर्ट में केस लड़ने को तैयार हूँ, मैं अपनी बात को कहने को तैयार हूँ। जो मैंने कहा है उस उसके कहने पर, जो मेरे स्टेटमेंट की वजह से ये एक सौ तिरपन ए, दो सौ पचानवे ए और ये सब लगाई हैं, उन सब पर मैं मुकदमा लड़ने को तैयार हूँ, मैं अपनी बात करने को तैयार हूँ। लेकिन एस I T, लेकिन ऐसा स्टेटमेंट वेकेशनल बेंच के द्वारा आना जिससे कि नूपुर शर्मा बिना ट्रायल के ही दोषी ठहरा दी गई हूँ, फिर दोबारा जब वो गई तो दोबारा जाने पर भी आ, स्टे तो कर दिया गया लेकिन केस ट्रांसफ़र नहीं किए गए, स्टे तो कर दिया गया लेकिन नोटिस करके अब बात करेंगे। तो मुझे लगता है कि दो बेंचें, एक तीन जज तीन तीन जजेस की बेंच जिसमें आने होने वाले चीफ जस्टिस भी शामिल हैं और दूसरी एक दो जजों की बेंच। तो अब जो तीन जजों की बेंच जिसमें चीफ जस्टिस होने वाले चीफ जस्टिस भी शामिल हैं, उनकी बात को ध्यान में रखते हुए अगली हियरिंग में जिस समय नूपुर शर्मा का केस आएगा तो मुझे लगता है उनका भाग्य भी कुछ जागेगा, उनका भाग्य भी कुछ काम करेगा, क्योंकि उनके एक स्टेटमेंट पर कई एफ I R हैं, जबकि मोहम्मद जुबैर के अलग अलग प्रकरणों, अलग अलग कारनामों की कई एफ I R हैं अलग अलग थी। दोनों मामले, यानी कि मोहम्मद जुबैर का मामला ज़्यादा टिपिकल था, मोहम्मद जुबैर का मामला एक से ज़्यादा स्थानों पर इन्वेस्टिगेट किया जा सकता था, लेकिन नूपुर शर्मा का मामला तो एक ही स्टेटमेंट का है, एक ही बहस का है, इसलिए उसको एक जगह पर बहुत आसानी से इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है। इवन उस पर इन्वेस्टिगेशन की भी आवश्यकता नहीं, केवल इन्वेस्टिगेशन में एक पार्ट की आवश्यकता है कि उनके स्टेटमेंट को निकालकर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म को उसको जाकर <clears throat> forensic करवाया जाए। चूंकि नूपुर शर्मा उसको डिनाई नहीं कर रही हैं और वो इन जनरल एविडेंस बन चुका है, इसलिए उसकी भी आवश्यकता नहीं है। तो उस स्टेटमेंट की सत्यता असत्यता और उस स्टेटमेंट पर वो किस आधार पर कह रही हैं, कौन से स्क्रिप्चर के आधार पर कह रही हैं, कौन से डॉक्यूमेंट के आधार पर उन्होंने कहा है, वो उनको कोर्ट में बताना है कि मैंने सत्य कहा है या ये असत्य है। दूसरी पार्टी को ये सिद्ध करना है कि असत्य है और ये इस बेइज्जती करने के उद्देश्य से किया गया है, और इनको ये सिद्ध करना है कि मैंने कोई बेइज्जती करने का प्रयास नहीं किया, बल्कि मैं अपनी बात कह रही थी और मेरी बात में सत्यता क्यों है या क्यों, मेरे पास क्या एविडेंसेस हैं, मेरे पास क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, मेरे पास क्या बात है। इसलिए इसमें इन्वेस्टिगेशन की आवश्यकता ही नहीं है।
जग जाहिर केस है। लेकिन Mohammad juvair वाले मामले में इन्वेस्टिगेशन की आवश्यकता महसूस हो रही थी, इसीलिए UTTER Pradesh में योगी जी की सरकार ने उस पर एस I T बैठा रखी थी जो कि सभी केसेस को कोऑर्डिनेट करते हुए एक साथ इन्वेस्टिगेशन कर सके। लेकिन कोर्ट के मन में क्या आया होगा और कोर्ट के सामने क्या आर्गूमेंट हुआ होगा, उस आर्गूमेंट के आधार पर कोर्ट अपना डिसीजन देता है और कोर्ट को लगता है कि कोई पार्टी को कहीं भी किसी भी प्रकार से धोखा ना खाना पड़े। दूसरा, इन फेवर ऑफ जस्टिस जो उचित लगता है वो करता है, लेकिन कोर्ट भी ऐसा नहीं कि उसको सब कुछ मालूम होता है। कोर्ट के सामने जो एविडेंस है, जो फैक्ट रखे जाते हैं, उन फैक्ट, एविडेंस और आर्गूमेंट के आधार पर कोर्ट अपनी बात कहता है। अपने विवेक का इस्तेमाल जितना कर सकता है उतना विवेक का इस्तेमाल करते हुए ही निर्णय लेता है। लेकिन ये आवश्यक नहीं है कि हर कोर्ट हर बार सही निर्णय या अनुकूल निर्णय ही आ जाए, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अगर तेरह जजों की बेंच का जजमेंट है और सात छः से आया है तो सात की बात सही और छः वो भी कहीं ना कहीं हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से प्रमोट होकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस होते हैं। तो छः जज नहीं है या छः का विचार गलत है ऐसा तो नहीं मानते। सात के विचार को इम्प्लीमेंट करवाते हैं, छः के विचार को माइनॉरिटी में ले जाते हैं। ऐसे ही ग्यारह जजों की बेंच में छः चार छः छः पाँच का डिसीजन अगर हो जाता है, गोलकनाथ का हो गया, तो छः का डिसीजन सही और पाँच का डिसीजन गलत और पाँच में कॉम्पिटेंट नहीं थे, ऐसा कभी नहीं सोचते। वो अपने अपने आर्गूमेंट होते हैं, अपनी अपनी क्षमताएं होती हैं, अपनी दूरदृष्टता होती है और अपने हिसाब से सोचते हैं। और जो कुछ भी आज भी अपने अपने पास स्टेप या बेसिक कॉन्सेप्ट होता है और कॉन्सेप्चुअल नॉलेज होती है, उस कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को इस्तेमाल करते हुए किसी निर्णय पर पहुंचते हैं। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के honourable justice D Y Chandrachud, जो कि अगले मैंने कहा आगे आने वाले समय के चीफ जस्टिस भी होंगे, उनके द्वारा रिलीफ मोहम्मद जुबैर को दे दी गई। लेकिन इतने अच्छे भाग्य नूपुर शर्मा के नहीं थे उस समय, जिस समय वो पिटीशन लेकर आई थी, कि उनकी भी उनको भी इसी प्रकार की रिलीफ दी जाती है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।